स्टूडेंट्स, हमारा अगला टॉपिक है सेल मेम्ब्रेन। तो चलिए जानते हैं सेल मेम्ब्रेन के बारे में। तो अभी आपके स्क्रीन पर एक सेल का स्ट्रक्चर दिख रहा है। तो अगर हम इस सेल के स्ट्रक्चर की बात करें और अगर इसके आउटर सरफेस की अगर हम बात करें तो इसे हम क्या कहेंगे? तो बच्चों, आप बता सकते हैं कि इस आउटर कवरिंग को क्या कहेंगे? तो इसे हम कहेंगे सेल मेम्ब्रेन, जिसे हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। और सेल मेम्ब्रेन का नेचर, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है, वह सेलेक्टिवली परमिएबल भी होता है। और ये कुछ चीज़ों को आने देते हैं और जो चीज़ें ज़रूरी नहीं है उसे बाहर निकाल देती है। तो सेल मेम्ब्रेन की अगर हम बात करें तो ये लिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के चेन से बना हुआ है। तो students, location and feature of cell membrane के बारे में देख लेते हैं। तो अगर हम लोकेशन की बात करें तो ये जो है एनिमल सेल के आउटर मोस्ट बाउंड्री का फॉर्मेशन करता है। ये सबसे बाहरी लेयर है जिसे हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर सेल का इमेज देख पा रहे हैं और जो आउटर बाउंड्री है उसे हम सेल मेम्ब्रेन कह रहे हैं। तो इसके फीचर्स को जान लेते हैं। तो सेल मेम्ब्रेन जो है वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से सेल को सेपरेट करने में मदद करता है और सेल मेम्ब्रेन जैसे कि आप जानते हो सेलेक्टिवली परमिएबल होता है, तो ये वही चीज़ों को अंदर आने देता है जो सेल को ज़रूरत होता है और जो चीज़ें ज़रूरी नहीं होती है वो सेल के बाहर निकालने की में मदद करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि सेल मेम्ब्रेन जो है वो सेलेक्टिवली परमिएबल है। सेल मेम्ब्रेन को हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं, प्लाज्मा लेमा भी कहते हैं और कई बार तो साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन भी कहते हैं। तो चलिए देखते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर हमें तब पता चला जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी हुई, जो कि 1950 में ही पॉसिबल हो पाई। आप अपनी स्क्रीन पर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का पिक्चर देख पा रहे हैं और इसी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर को देखा गया और उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखा। तो हम ये कह सकते हैं कि structure of plasma membrane when viewed under the electron microscope. अगर हम सेल मेम्ब्रेन की बात करें तो ये लिपिड से बने हुए हैं जो कि बाई लेयर के फॉर्म में अरेंज्ड है, यानी दो लेयर्स में अरेंज्ड है। तो स्टूडेंट्स, अभी आपकी स्क्रीन पर एक इमेज दिख रहा है जहाँ पे आपको कुछ राउंडेड स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं और इसी राउंडेड स्ट्रक्चर को हम पोलर हेड कहते हैं और इनका नेचर हाइड्रोफिलिक होता है, यानी ये वाटर लवर्स होते हैं। और बिल्कुल पोलर हेड के साथ कुछ टेल लाइक स्ट्रक्चर्स अटैच्ड है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और इसे हम नॉन पोलर टेल कहते हैं और इनका नेचर हाइड्रोफोबिक होता है, यानी ये वाटर को पसंद नहीं करते। तो ये जो लेयर है ये बाई लेयर के फॉर्म में अरेंज्ड है, यानी कि हम कह सकते हैं कि लिपिड बाई लेयर के फॉर्म में ये अरेंज्ड होते हैं।
तो इसका स्ट्रक्चर आपके स्क्रीन पर दिख रहा है किस तरह से दोनों लेयर ऊपर और नीचे की तरफ अरेंज्ड है, तो इसीलिए हम इसे लिपिड बाईलेयर भी कहते हैं। तो जान लेते हैं ये हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक क्या होता है। हाइड्रो का मतलब होता है वाटर, फिलिक का मतलब होता है लवर, यानी जो वाटर पसंद करते हैं। तो यानी हाइड्रोफोबिक का मतलब है जो वाटर पसंद नहीं करते। स्ट्रक्चर ऑफ सेल मेम्ब्रेन की अगर हम बात करें तो आपकी स्क्रीन पर एक सेल मेम्ब्रेन का इमेज दिख रहा है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया, ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के थ्रू जब देखा गया तो सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा देखा गया, जहां पे हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पे इंटीग्रल प्रोटीन प्रेजेंट है। इंटीग्रल प्रोटीन वो प्रोटीन है जो सेल मेम्ब्रेन के अंदर प्रेजेंट होता है या फिर उसके इनर सरफेस में प्रेजेंट होता है। उसके बाद आता है पेरिफेरल प्रोटीन जो कि आउटवर्ड्स प्रेजेंट होता है, जैसे कि हम देख सकते हैं इमेज में, जो कि बाहरी सतह पर प्रेजेंट होता है। फिर आता है चैनल प्रोटीन, फिर आएगा globular protein, cholesterol, glycoprotein, glycolipid. क्या आपको पता है बायो इन्वेस्टिगेशन के दौरान हमें क्या पता चला? तो जैसे कि हम देख सकते हैं सेल मेम्ब्रेन जो है बहुत सारे प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट से बने हुए हैं। हमें ये भी पता चला कि प्रोटीन्स और लिपिड्स का जो रेशियो है वह हर एक सेल में अलग-अलग परसेंटेज में प्रेजेंट होता है। और जब हमने रेड ब्लड सेल को स्टडी किया तो हमें ये पता चला कि जो आरबीसी है, यानी कि रेड ब्लड सेल ह्यूमंस में, वह 52% प्रोटीन से बना हुआ है और 40% लिपिड से बना हुआ है। तो स्टूडेंट्स, हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर को और भी अच्छे से जान पाए दो साइंटिस्ट की वजह से, जिनका नाम था एस जोनाथन सिंगर और गर्थ एल निकोलसन। ये दो साइंटिस्ट ने मिलकर हमें फ्लूइड मोज़ाइक मॉडल को बताया 1972 में, और इस मॉडल के थ्रू उन्होंने हमें यह बताया कि जो लिपिड होते हैं उनका नेचर फ्लूइड होता है और यही फ्लूइड नेचर ऑफ लिपिड की वजह से ही जो प्रोटीन्स होते हैं वो इन एंड आउट मूव कर पाते हैं from within the plasma membrane, और लिपिड जो है वो बाईलेयर के फॉर्म में भी अरेंज्ड होते हैं। अब चलते हैं fluid nature of plasma membrane की तरफ, जहां पे हम ये देख पा रहे हैं कि fluid nature of plasma membrane की वजह से ही बहुत सारे फंक्शंस सेल परफॉर्म कर पाता है, जैसे कि सेल डिवीजन। सेल का डिवीजन इसलिए हो पा रहा है क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो एक फ्लूइड नेचर प्रेजेंट कर रहा है। उसके अलावा सेल के ग्रोथ, एंडोसाइटोसिस जिसे हम सेल ईटिंग भी कहते हैं, और दो सेल को जुड़े रहने में मदद करता है, गैप जंक्शन के फॉर्मेशन में हेल्प कर रहा है, और इसे हम ये भी कह सकते हैं कि ये हमें इंटरसेल्यूलर जंक्शन फॉर्म करने में मदद कर रहा है।
ट्रांसपोर्ट ऑफ मॉलिक्यूल भी एक स्पेसिफिक फंक्शन है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, तो हम ये कह सकते हैं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू ही बहुत सारे मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट हो पाता है। चलिए देखते हैं कैसे। तो ट्रांसपोर्ट ऑफ मॉलिक्यूल्स की अगर हम बात करें तो दो तरीके से ट्रांसपोर्टेशन हो पाती है। एक होता है पैसिव ट्रांसपोर्ट, जहाँ पे हमें कोई भी एनर्जी का रिक्वायरमेंट नहीं होता, और दूसरा है एक्टिव ट्रांसपोर्ट, जहाँ पे हमें काफी सारे एनर्जी की जरूरत पड़ती है। अगर हम पैसिव ट्रांसपोर्ट की बात करें तो इसके अंदर दो प्रोसेस फॉलो होते हैं, डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस। और अगर हम एक्टिव ट्रांसपोर्ट, जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा कि यहाँ पे बहुत सारे एनर्जी की जरूरत होती है एटीपी के फॉर्म में। पैसिव ट्रांसपोर्ट की अगर हम बात करें तो डिफ्यूजन में भी हम दो तरह के प्रोसेस देख पाते हैं, सिंपल डिफ्यूजन और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। पैसिव ट्रांसपोर्ट की अगर हम बात करें तो आपके सामने एक डायग्राम दिख रहा होगा। एक स्टोन है जो कि एक माउंटेन से गिर रहा है। अगर आप देखें कि ये स्टोन में किसी भी तरह की एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि ये एक ढलान के नीचे से गिर रहा है, तो इस पर हमें किसी भी तरह की एनर्जी का रिक्वायरमेंट नहीं होगा क्योंकि ये ऐसे ही गिरता जाएगा। तो कुछ ऐसे ही आप रिलेट कर सकते हो पैसिव ट्रांसपोर्ट को। तो चलिए जान लेते हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट के नेचर के बारे में। तो पैसिव ट्रांसपोर्ट को हम ये कह सकते हैं कि ये काफी स्पॉन्टेनियस होते हैं, यहाँ पे किसी भी तरह की एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। और यहाँ पे हम ये भी देखते हैं कि जो सॉल्यूट्स होते हैं ये हमेशा कंसंट्रेशन के ग्रेडियंट से मूव करते हैं, which is from higher concentration to lower concentration. और यहाँ पे हम किसी भी तरह के ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन की जरूरत नहीं होती है और ये यूँ ही ट्रांसफर हो जाते हैं, जैसे कि हम इस एग्जाम्पल में देख सकते हैं। आपके सामने एक पिक्चर दिख रहा होगा कि किस तरह से जो मॉलिक्यूल है वो मूव कर रहा है ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन के थ्रू। ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसा प्रोटीन है जो कि इंटीग्रल मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है, यानी inner side of the membrane में प्रेजेंट होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के। और ये एक तरह के गेट की तरह फंक्शन करता है। जिस तरह से अगर हम गेट नहीं ओपन करेंगे तो कोई अंदर नहीं आ सकता, ठीक उसी तरह से ये जो ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन है वो एक गेट की तरह काम कर रहा है और इसके ओपन या क्लोज होने पर ही जो है मॉलिक्यूल की एंट्री या एग्जिट हो पाती है। तो अगर हम बात करें ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन की तो हम ये कह सकते हैं कि ये ही अलाउ करते हैं मॉलिक्यूल्स या फिर सब्सटेंस को मूव करने में फ्रॉम the plasma membrane, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह से ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू मॉलिक्यूल्स को मूव आउट कर रहे हैं विद इन दी सेल।